Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, Number Analogy के बहुत ही खास प्रश्न हैं जो आपको बहुत मदद करेंगे। पूरा वीडियो देखिएगा और इनको करने का जो ट्रिक है बहुत ही शानदार है और सभी प्रश्न एग्जाम से रिलेटेड हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है छप्पन बहत्तर नब्बे क्वेश्चन मार्क। तो यहां पर तो छप्पन है, यहां पर बहत्तर है, यहां पर नब्बे है, यहां पर कौन सी संख्या आएगी ये आपको बताना है। देखिए, बहुत सारे कोचिंग सेंटर में या अलग-अलग जहां पर भी कोचिंग बच्चे प्राइवेट लेते हो, रेगुलर लेते हो या कहीं पर भी लेते हो, सभी के पास अलग-अलग टेक्निक्स होती हैं। ठीक है, सभी के पास अलग-अलग कुछ टेक्निक ऐसी भी होती हैं कि यहां पर जो ऑप्शन है, यहां पर जो ऑप्शन है, यहां पर कभी दो ऑप्शन सही हो जाते हैं, कभी तीन ऑप्शन भी सही हो जाते हैं, लेकिन ऑप्शन तो कोई एक ही सही होगा। तो आपको वो सही टेक्निक पकड़नी है जिससे कि सही ऑप्शन है हम वहां तक पहुंचे। ठीक है, ऐसा टेक्निक पकड़ना है। तो करना क्या है, अब मेरे पास ये छप्पन है, बहुत सारे बच्चे तो यही दिमाग लगा रहे होंगे कि छप्पन से बहत्तर बनाना, छप्पन से बहत्तर बनाना, छप्पन से बहत्तर। ठीक है, उसी तरीके से नब्बे से ये संख्या बनानी है, नब्बे से ये संख्या बनानी है। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में यही होगा। लेकिन ऐसा भी हो जाता है कि जब मेरे पास यहाँ छप्पन है तो क्यों ना सबसे पहले मैं इस छप्पन को ही सॉल्व करूं। तो अगर मैं छप्पन के फैक्टर करूं तो क्या होगा, सात गुने आठ, सात गुना आठ, ठीक है, सात अट्ठे छप्पन होता है। मैं यहां पर भी वही फैक्टर करूंगा, मैंने यहां पर फैक्टर किया तो यहां पर भी करूं। तो बहत्तर के फैक्टर क्या होंगे, आठ गुने नौ, ठीक है, आठ ने बहत्तर होता है। उसी तरीके से मैं नब्बे के फैक्टर करूं तो क्या होगा, नौ गुने दस होगा, नौ गुने दस नब्बे होता है। वही फैक्टर यहां पर लगेगा। अब फैक्टर का कॉमन सेंस देखिए, यहां पर मैंने फैक्टर किया अंतर एक है, यहां पर फैक्टर किया अंतर एक है, यहां पर फैक्टर किया अंतर एक है, तो यहां पर भी मैं कोई ऐसा फैक्टर करूंगा जिनके बीच का अंतर एक आएगा। अब देखिए कॉमन सेंस बन गया, सात के बाद आठ, यहां पर आठ लास्ट, आठ फर्स्ट, नौ लास्ट, नौ फर्स्ट, टेन लास्ट, तो टेन फर्स्ट हो जाएगा, टेन गुने इलेवन हो जाएगा, क्योंकि सात का गुने इसके अगली संख्या से है, आठ का गुना उसके अगली संख्या से, नौ का गुना अगली संख्या से, तो दस का गुना अगली संख्या से, तो दस का गुना ग्यारह से होगा और दोनों के बीच में अंतर भी कितना है, एक है। तो दस का गुना ग्यारह से होगा तो कितना होता है भाई, एक सौ दस होता है। और एक सौ दस देखिए किस ऑप्शन में है, डी ऑप्शन में। ये आपके प्रश्न का सही जवाब हो गया। ठीक है, बहुत सारे बच्चों ने कम समय में भी कर लिया होगा इस प्रश्न को, लेकिन अच्छे से जानकारी देना, हमको पूरी जानकारी देनी है आपको, ताकि कहीं पर कोई कंफ्यूजन ना रहे और इससे रिलेटेड जब भी कभी प्रश्न आए तो आप उसमें अटके नहीं। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है तीस है, सोलह है, चौबीस है, क्वेश्चन मार्क। ठीक है, तीस से सोलह बनाना है, यही हमारा रिलेशन होता है। तो तीस से मैं सोलह कैसे बनाऊंगा? भाई मेरे पास क्या है तीस, अगर मैं इस तीस में दो से डिवाइड कर दूंगा तो सीधा सीधा मालूम है आपको पंद्रह बार में जाएगा, लेकिन चाहिए हमको सोलह, पंद्रह बार में गया है, अगर इस पंद्रह में मैं एक जोड़ दूंगा अपनी तरफ से तो सोलह हो जाएगा ये वाला। उसी तरीके से मुझे यहां रिलेशन बनाना, मैंने तीस में दो से डिवाइड दिया, मैं यहां पर चौबीस में क्या करूंगा, दो से डिवाइड दूंगा, कितनी बार जाएगा, चौबीस में डिवाइड दूंगा तो बारह बार। भाई यहां पर पंद्रह बार गया था, पंद्रह में एक जोड़ा, यहां बारह बार गया है तो बारह में भी एक जोड़ दो, बारह में एक जोड़ देंगे तेरह, बी ऑप्शन में तेरह दिया गया है, सही आंसर तो आपका आ गया। क्या आ गया सही आंसर? तेरह। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा आपका, तेरह आ जाएगा, ये बिल्कुल सही जवाब हो गया। बात समझ में आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आठ है, नौ है, पच्चीस है, क्वेश्चन मार्क है। ध्यान से देखेंगे तो संख्या आपको यहां नजर आएगी। भाई मेरे पास आठ है, आठ को अगर मैं सीधा सीधा देखूं तो ये दो का क्यूब होता है, ठीक है, और नौ को देखूं तो ये तीन का स्क्वायर होता है, इतना मुझे पता है। और पच्चीस क्या होता है, पांच का स्क्वायर होता है। यहां पर कौन सी संख्या आएगी भाई, दो का क्यूब, तीन का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर, क्या रिलेशन है भाई? पहली संख्या में क्यूब था तो यहां पर भी पहले क्यूब आना चाहिए था। कोई अलग लॉजिक बन रहा है और लॉजिक बहुत शानदार है, ठीक है, लॉजिक बहुत शानदार है। क्या लॉजिक है मैं आपको बता दूं कि जो यहां पर बेस था उसको पावर बना दिया और जो पावर थी उसको बेस बना दिया। बात आ गई समझ में? जो बेस को पावर बना दिया और पावर को यहां बेस बना दिया, पावर को बेस बना दिया, तो मैं यहां पर भी पावर को क्या करूंगा, बेस बना दूंगा। और जो बेस था उसको पावर बनाया तो यहां पर मैं बेस को पावर बना दूंगा, दो की पावर पांच, ठीक है। और दो की पावर पांच का मान होता कितना है, बत्तीस होता है। पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। जिन बच्चों को नहीं पता दो की पावर पांच का मान क्या, भाई दो का गुना पांच बार कर लेंगे, ठीक है, पता चल जाएगा। एक दो तीन चार पांच बार कर लेंगे, दो दूने चार, चार दूने आठ, आठ दूने सोलह, सोलह दूने का बत्तीस, तो दो की पावर पांच कितना होता है भाई, बत्तीस होता है। बत्तीस सही जवाब हो गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है इक्यासी, एक सौ इक्कीस, उनचास क्वेश्चन मार्क। भाई देखिए एक बात तो क्लियर है कि मेरे पास जो इक्यासी है वो नौ का स्क्वायर है और जो एक सौ इक्कीस है वो ग्यारह का स्क्वायर है और जो उनचास है वो सात का स्क्वायर है। तो संख्या स्क्वायर की फॉर्म में दे रखी है, इतना तो क्लियर हो गया। तो स्क्वायर की फॉर्म में ऑप्शन में कौन कौन सी संख्या है, बासठ स्क्वायर की फॉर्म में नहीं है, गलत। बावन भी किसी संख्या का स्क्वायर नहीं होता, ये भी गलत। इक्यासी स्क्वायर होता है नौ का और सौ स्क्वायर होता है दस का। तो ये हमारे स्क्वायर की फॉर्म में दोनों संख्या हैं स्क्वायर की फॉर्म में, लेकिन यहां पर किस संख्या का स्क्वायर आएगा वो देख लेना है बस, ठीक है। अब देखिए पहले नौ था, नौ के बाद ग्यारह हो गया, कितना प्लस हुआ दो, नौ में दो प्लस हुआ ग्यारह। उसी तरीके से सात में भी क्या करेंगे, सात में भी दो प्लस कर देंगे तो सात में दो प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, नौ का स्क्वायर, और नौ का स्क्वायर कितना होता है भैया, इक्यासी। इसका मतलब पहला ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है चौबीस का रिलेशन आपका छत्तीस से है तो बावन का रिलेशन किस संख्या से रहेगा। चौबीस से छत्तीस बनाना है, आपके पास चौबीस है, अगर इस चौबीस में मैं दो से डिवाइड दूं तो सीधा सीधा आप जानते हैं बारह बार में जाएगा। ठीक है, लेकिन छत्तीस कैसे बनेगा? एक तरीका तो ये है, सीधा सीधा बारह का गुना मैं तीन से कर दूं छत्तीस, सीधा सीधा तरीका है, बारह का गुना मैं तीन से कर दूं छत्तीस। अब उसी तरीके से मेरे पास यहां बावन है, भाई पहली संख्या में दो से डिवाइड दे, यहां भी पहली संख्या में मैं दो से डिवाइड दे दूं तो बावन में दो से डिवाइड दूंगा छब्बीस बार जाएगा। यहां पर बारह बार गया था, तीन से गुना कर दिया, यहां छब्बीस बार में गया है भाई, यहां भी तीन से गुना कर दूंगा मैं, तो छब्बीस का गुना तीन से करूंगा कितना होता है भाई, अठहत्तर होता है। अठहत्तर मेरा कहां दिया गया है, डी ऑप्शन में। अठहत्तर मेरा कहां पर है भाई, डी ऑप्शन में है। ठीक है, एक ये तरीका। बहुत सी जगह ये भी सिखाया जाता है कि मैंने दो से चौबीस में डिवाइड किया, बारह बार गया, तो इस चौबीस को इस बारह को फिर से जोड़ दो तब भी छत्तीस होगा। दो से बावन में डिवाइड किया, छब्बीस बार गया, इस बावन को इस छब्बीस को फिर से जोड़ दो तब भी अठहत्तर हो जाएगा। तरीका वही है, अलग अलग तरीके से बताया गया। तीन से गुना करने के बजाय आपको कह दिया कि चौबीस को बारह को फिर से जोड़ दो, तीन को गुना नहीं करने को कहा गया, आपसे कहा इन दोनों को फिर से जोड़ दो और इन दोनों को फिर से जोड़ दो, आंसर वही आ रहा है फिर भी। समझ में आ गई बात। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है बयालीस का रिलेशन बीस से है तो चौसठ का रिलेशन किस संख्या से रहेगा। बहुत ही शानदार प्रश्न है। बयालीस का रिलेशन बीस से है, बयालीस में दो से डिवाइड कर दूं जाएगा इक्कीस बार, चाहिए बीस तो कैसे बनेगा बीस, एक घटा देंगे बीस बन जाएगा। उसी तरीके से हम चौसठ में वही रिलेशन लगाएंगे, दो से डिवाइड किया था तो दो से डिवाइड कर दो, चौसठ में दो से डिवाइड करेंगे बत्तीस बार में जाएगा, एक माइनस यहां किया तो एक माइनस यहां भी कर दो, बत्तीस में से एक जाएगा, आंसर आएगा इकतीस, आंसर आएगा इकतीस, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है एक सौ सत्तर तेरह दो सौ सत्तावन क्वेश्चन मार्क। देखिए Number Analogy के जब प्रश्नों को हम सॉल्व करते हैं तो हमें स्क्वायर और क्यूब बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। स्क्वायर और क्यूब की बहुत मदद होती है दोस्तों, ये आप हमेशा याद कर लें। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, तो स्क्वायर और क्यूब आपको याद होना बहुत जरूरी है। जैसे कि यहां पर आपको क्या दिया गया है एक सौ सत्तर और यहां दिया गया है तेरह। तो अब मैं आपको एक चीज बता दूं सीधी सीधी कि तेरह, यहां पर जो मेरे पास तेरह दिया गया है, तेरह का स्क्वायर कितना होता है वन सिक्स नाइन।
169 होता है कि नहीं? लेकिन यहां पर आपको 170 दिया गया, मतलब 13 के स्क्वायर में एक जोड़ के दिया गया, क्योंकि एक जोड़ देंगे तो 170 हो जाएगा। ठीक है, इसका मतलब यहां पर भी एक जोड़ा गया है, जब यहां पर एक जोड़ के दिया गया है तो यहां पर भी एक जोड़ के, तो एक जोड़ने से पहले यहां पर कौन सी संख्या हो जाएगी, 256 हो जाएगी। तो एक जोड़ के दिया गया है तो यहां पर हमको पता चल गया 256 किस संख्या का स्क्वायर होता है भाई, 16 का स्क्वायर होता है। 13 का स्क्वायर 169, तो 16 का स्क्वायर 256, एक जोड़ के 70 किया गया, उसी तरीके से एक जोड़ के सत्तावन किया गया, तो यहां पर आपकी कौन सी संख्या आ जाएगी, 16 आ जाएगी। तो बी ऑप्शन आपके प्रश्न का सही जवाब हो गया। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, 6 का रिलेशन 108 से है तो 11 का रिलेशन किस संख्या से बनेगा। मैं इस प्रश्न को पहले आपके लिए होमवर्क के लिए सेट किया था, लेकिन बहुत सारे बच्चे नहीं कर पाएंगे, मैं आपको करके बताऊंगा। 6 का रिलेशन 108 से है, कैसे बनेगा भाई? हमारे पास 6 है, रिलेशन 108 से है। अगर मैं इस 6 का गुना 3 कर दूं तो 6 गुने 3 कितना होता है भाई, 6 गुने 3 होता है 18। क्लियर है, 6 गुने 3 18, कोई दिक्कत नहीं। अब लेकिन 18 का गुना मैं क्या करूं, वापस 6 से कर दूं, 18 का गुना वापस 6 से कर दूं तो 108 होता है, मुझे 108 मिल गया। मिल गया कि नहीं मिल गया, 108 मुझे मिल गया। अब वही मैं यहां पर करूंगा, मेरे पास क्या है, 11 है। जैसे मेरे पास 6 था, 6 का गुना 3 से किया, वैसे मेरे पास 11 है, 11 का गुना मैं 3 से कर दूंगा, 11 गुना 3 कितना हो जाएगा, 33। फिर जैसे यहां पर 18 आया था उसका गुना वापस 6 से, तो ऐसे ही मैं 33 का गुना वापस 11 से करूंगा। ठीक है, 11 त्रिक का 33 का 3, 11 त्रिक का 33 का 3, कैरी का 3, 11 त्रिक का 33 और कैरी का 3 जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा, 36। तो ये हो गया हमारा 363। कितना हो गया भाई, ये हो गया हमारा 363। और 363 दे रखा मेरे पहले ऑप्शन में, ये मेरे प्रश्न का सही जवाब हो गया। अलग अलग कोचिंग सेंटर में अलग अलग तरीके से सिखाए जाते हैं प्रश्न। ठीक है, यहां मैं जो तरीका सिखा रहा हूं वो आपको कितना बेस्ट, कितना आसान लग रहा है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और वीडियो को दोस्तों शेयर करना ना भूलें, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, शेयर आप अधिक से अधिक करें ताकि सभी बच्चों की हेल्प हो सके। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।